हेलो फ्रेंड्स, बड़े गुलाम अली खान साहब ने कहा है कि अगर हर फैमिली में एक म्यूजिशियन भी होता तो फिर इस दुनिया में ज़्यादा पीस, अमन और चैन होता। बिल्कुल सही कहा है, क्योंकि हम सबके इमोशंस तो वही हैं, सुख के इमोशंस, दुख के इमोशंस, लड़ाई के इमोशंस, अमन चैन के इमोशंस। सभी को क्या चाहिए? केवल पीस, प्रेम। आइए आज सीखें एक बंगाली सॉन्ग। बहुत ही सुंदर गीत है और इसे गाया है kishore Kumar जी ने और asha bhonsle जी ने। चलिए देखते हैं कौन सी ताल है और किस राग पर बेस्ड है ये गीत। इस गीत में जो ताल बज रही है वो है ताल कहरवा, जिसमें आठ मात्राएं होती हैं और इस ताल का ठेका है धागे ना तिनक धिन। ये गीत ताल की पहली मात्रा यानी सम से ही शुरू होता है। इस गीत की notations में रे ग ध नी इन चारों स्वरों के कोमल रूप का प्रयोग हुआ है। इससे हम समझ गए कि ये गीत राग भैरवी पर आधारित है। अब राग भैरवी संपूर्ण जाति का राग है, तो फिर इन चारों कोमल स्वरों के अलावा भी स्वर लगाए जा सकते हैं, यानी बारह स्वर जो संगीत में हैं उन सभी स्वरों का इस्तेमाल हम इस राग में कर सकते हैं। यहाँ तक कि शुद्ध नी, शुद्ध रे और तीव्र म भी लगता है राग भैरवी में, लेकिन हाँ, इनका अल्प प्रयोग होता है, यानी काफी कम दिखाए जाते हैं ये स्वर। इस गीत में आपको रे ग ध नी कोमल स्वरों के अलावा शुद्ध ग बार बार दिखाई देगा notations में। आइए देखें राग भैरवी का राग परिचय। थाट है भैरवी, जिसमें रे ग ध और नी ये चारों स्वर कोमल लगते हैं। जाति संपूर्ण संपूर्ण यानी आरोह में सातों स्वर गाए जाएंगे और अवरोह में भी सातों स्वर गाए जाएंगे। अब आप समझ गए ना, संपूर्ण यानी बारह स्वरों में से कोई भी स्वर लग सकता है। वादी स्वर जो सबसे ज्यादा गाया जाएगा वो है म, तभी हमारा तानपुरा ट्यून होगा सा म पे। संवादी स्वर है सा और समय है अर्ली मॉर्निंग यानी प्रातः काल इसको गाएंगे तो ये सबसे मधुर प्रतीत होगा। आइए देखें इस राग का आरोह, अवरोह और पकड़। पकड़ में वो सभी इम्पोर्टेंट स्वर के पैटर्न्स होते हैं जिससे आप किसी भी राग को पहचान सकते हैं। आरोह यानी असेंडिंग ऑर्डर और अवरोह यानी डिसेंडिंग ऑर्डर में गाना। हमारा तानपुरा है ए शार्प स्केल पर सा म। सा सा रे ग म प ध नी सा।
सा नी ध प म ग रे सा ग म प ध प ग म रे सा म ग सा रे सा ध नी सा। राग भैरवी पर बेस्ड गीत हम पहले भी सीख चुके हैं, तो आज हम सीखेंगे कि हम खुद आलाप कैसे बना सकते हैं। आपको बस ये करना है कि इस राग का आरोह अवरोह और पकड़ अपने सामने रख लीजिए लिखा हुआ। अब आपको दो दो स्वर आगे या फिर दो स्वर पीछे की तरफ जाना है, यानी सा से नीचे मंद्र सप्तक की तरफ या फिर सा से ऊपर।
सा रे ग म प ग म ध ध प ध म प ग म रे रे सा ग म ध नी ध प ध ध प म प ग म रे सा ग म ध नी सा रे सा नी ध प ग म प ग म रे रे सा।
इससे आपको ये फ़ायदा है कि आप कोई भी गीत, गज़ल या भजन गाएंगे तो आप शुरू में गीत के पहले अपना खुद का बनाया हुआ आलाप गा सकते हैं। अगर आकार में करना है इसी आलाप को तो बस थोड़ा ध्यान से मुंह खोल के पूरा आ होना चाहिए उसका प्रोनाउंसिएशन। आ आ पहले धीरे गाया आ, लेकिन हमारा आलाप था सारे ग म प। अब हमें जैसे जैसे सुर सही जगह पे लगे आप आ आ आ आ
आ आ आ।
फिर पहले आप आलाप को स्वर में बनाइए और फिर उसका आकार गा के देख लीजिए। ऐसे ही आपको तानों में भी करना है। पहले स्वर में गाना है स्लो स्पीड में और फिर आकार में गाना है। चलिए सीखते हैं इस गीत को। इस गीत को गाने के लिए तानपुरा है सी स्केल पर सा म।
सा। Kotha dilam আমি kotha dilam, তুমি আমি যুগে যুগে থাকবো সাথে, যুগে যুগে থাকবো সাথে।
आइए देखें notations.
Kotha dilam সা নি ধ সা, আমি kotha dilam মামা গ ম গ ম গ সা। তুমি আমি মামা প ধ সা রে, যুগে যুগে থাকবো সাথে, রে সা নি ধ প ম গ ম প ধ, যুগে যুগে থাকবো সাথে, ধ প ম গ সা সা নি ধ সা। Kotha dilam ম গ গ ম গ সা।
फर्स्ट स्टैंजा देखते हैं।
ফুলেতে যেমনি গন্ধ থাকে, সুরেতে যেভাবে ছন্দ থাকে, ফুলেতে গামা মামা যেমনি গন্ধ থাকে, মা প ধ নি সা নি ধ প ধ প মা।
Next line same tune.
সুরেতে যেভাবে ছন্দ থাকে, এমনি করে সা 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 রে সা আমরা দুজন, সা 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 রে সা রব মিশে দিনে ও রাতে, सा नी नी ध ध प म ग प ध, सा नी नी ध ध प म ग प ध।
यहाँ पे कोमल ग और शुद्ध ग दोनों का प्रयोग हो रहा है।
जुगे जुगे থাকবো সাথে, ধ প ম গ সা সা নি ধ সা। Kotha dilam আমি kotha dilam।
सेकंड स्टैंजा।
দাঁড়িয়ে যেদিন বলবে জীবন আমি যাই, এসেছে দেখো মরণ।
फर्स्ट स्टैंजा जैसी ही ट्यून है ये भी।
হাসি মুখে মোরা নিজেদের তুলে দেব মরণের হাতে, যুগে যুগে থাকবো সাথে, kotha dilam আমি kotha dilam।
तो आशा करती हूँ आपको गीत पसंद आया। इसी तरह फिर से मिलेंगे एक नए गीत के साथ। तब तक के लिए thank you so much for being here with me. मुस्कुराते रहिएगा और practice self love and self care. Thank you. नमस्ते।